आपका मेरी नई वीडियो में बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ मैं आपके लिए लेके आया हूँ। ध्यान से सुनिएगा वीडियो को, आपको पता चलेगा कि भैया इंडियन एक्सचेंज जो है उनके ऊपर कितना मेजर इंपैक्ट पड़ा हुआ है। देखिए, बहुत मेहनत से मैंने कुछ डेटा निकाला है आपके लिए, और जब मैंने ये डेटा निकाला है तो भाई मैं खुद शॉक्ड हूँ कि इतना इंपैक्ट कैसे पड़ सकता है इंडियन एक्सचेंज के ऊपर। तो ध्यान से सुनिएगा, बाकी मैं आपको अपडेट यहाँ पर मार्केट की भी देने वाला हूँ और Shiba inu की बात करेंगे, सोलाना की भी यहाँ पर बात करेंगे। गाइस, आपको वीडियो पसंद आए, अगर आपको ऐसा डेटा पसंद आता है मेरे भाई, तो आप वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के साथ नहीं जुड़े तो मेक श्योर आप जुड़ जाना। तो सबसे पहले मैं आपको सोलाना की अपडेट देता हूँ। तो देखो भैया, सोलाना यहाँ पर लगातार फॉल कर रहा है। सोलाना सात दिन में बीस परसेंट यहाँ पर डाउन आ चुका है। जो क्रिप्टो मार्केट में जो सबसे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा किसी एक ऑल्ट कॉइन के ऊपर, वो आपका सोलाना ही है। मार्केट कैप की बात करें तो 2.7 बिलियन है इस वक्त, और इसकी जो मार्केट कैप थी वो 11.3 बिलियन डॉलर्स होती थी। तो भाई पहले 11 बिलियन होती थी और अब 2.7 बिलियन है। तो भाई ये ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसकी जो रैंकिंग है अभी टॉप 10 में है, लेकिन हो सकता है कि भैया जिस हिसाब से ये फॉल कर रही है इसकी मार्केट कैप, ये हो सकता है कि जो रैंक है ये आपका टॉप 10 से बाहर निकल जाए। तो सोलाना की ये आपकी अपडेट है, ठीक है। मैं आपको एक और अपडेट देता हूँ, पहले Shiba inu की अपडेट देता हूँ आपको। तो 4 बिलियन की जो वर्थ है Shiba inu tokens की, वो बर्न कर दी गई है, यानी कि 4 बिलियन वर्थ के Shiba inu बर्न कर दी गए अभी तक, जब से आपका Shiba बर्न आया है। ये मैं आपको बता दूं, ये जो कॉइन है मैटिक, उसकी पूरी मार्केट कैप भी इतनी है, इतनी नहीं है, यानी कि मैटिक के अंदर इतना पैसा नहीं है जितने की Shiba inu यहाँ पर बर्न कर दिए गए, जितने पैसे के बर्न कर दिए गए, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट की तरफ यहाँ पर बढ़ते हैं। तो टॉप टेन ऑल्ट कॉइन्स मैं आपको बताता हूँ मार्केट कैप के हिसाब से। तो पहला आपका डॉज कॉइन है, जिसकी जो मार्केट कैप है वो आपका 8.80 बिलियन है, जो सबसे नंबर वन पर है। दूसरा Shiba inu है, 5.94 बिलियन मार्केट कैप है। फिर बेबी डॉज कॉइन है, 226 मिलियन है, ठीक है, यानी कि बिलियन में आपके दो ही हैं, उसके बाद मिलियन की स्टार्टिंग हो जाती है। फिर डॉज एलोन मार्स, यानी कि एलोन टोकन है एक, जो कि आपका मीम टोकन है, उसमें 169 मिलियन है। फ्लॉकी इनू है फिर 54 मिलियन है। किशु इनू है 45 मिलियन डॉलर्स वर्थ है इसकी। और डॉज किलर जो है आपका लीश टोकन, उसकी 34 मिलियन डॉलर्स है। तो पहले नंबर पे डॉज कॉइन है, दूसरे पे Shiba है, बेबी डॉज कॉइन है, Doge Elon Mars, Floki Inu, Kishu Inu और डॉज किलर। तो ये सारे आपके हैं। सुमित कुमार जो कि फाउंडर है कॉइन डीसीएक्स के, इन्होंने एक आज ट्वीट करा और ट्वीट बहुत कुछ इनका बयां कर रहा है। इन्होंने कहा है कि जो भी गवर्नमेंट ने अपनी शर्तें रखी थी, जो भी रेगुलेशन लगाई थी, हमने सब कुछ यहाँ पर मान लिया है, सब कुछ हमने यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर दी है। लेकिन मैं फिर भी एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गवर्नमेंट से कि भाई जो चीज़ इन्होंने इम्प्लीमेंट करी है, ठीक है, for the sake of industry and the government own benefit, I urge to rethink डिसीजन, यानी कि जो डिसीजन लिया है ना इन्होंने टैक्स का और वन परसेंट टी डी एस का, ये एक्सचेंज के लिए बहुत ज़्यादा हैवी पड़ रहा है। मैं आपको अगली अपडेट में बताऊंगा किस तरह से ये हैवी पड़ा है। लेकिन सुमित गुप्ता ने खुद ट्वीट कर दिया कि भैया जो गवर्नमेंट है उसको दोबारा से सोचना चाहिए और करना चाहिए ये, क्योंकि भैया क्रिप्टो इंडस्ट्री जब भी ज़िंदा रह पाएगी इंडिया में भी, और जो गवर्नमेंट है उसको भी तभी बेनिफिट होगा, क्योंकि देखो इन्वेस्टर्स आएंगे मार्केट में तभी तो पैसा आएगा मार्केट में, तभी तो गवर्नमेंट को टैक्स मिलेगा। लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टर्स ही नहीं आने के तो गवर्नमेंट भी फ़ायदे में नहीं है, मार्केट कैप वाले भी फ़ायदे में नहीं है, जो क्रिप्टो में ट्रेडिंग करते हैं वो भी फ़ायदे में नहीं है, और ओवरऑल जो है यहाँ पर सबके लिए बुरा ही है। तो इसके ऊपर कुछ ना कुछ लाना चाहिए। सुमित कुमार भी खुल के बाहर आए। अब मैं आपको बताता हूँ मुद्दे की बात, जो कैलकुलेशन मैं निकाल के लेके आया हूँ। तो देखो, after crypto tax and after one percent T D S, भाई जो आपके इंडियन एक्सचेंजेस हैं वो यहाँ पर बिल्कुल ख़त्म से ही हो गए हैं। मैं आपको अभी लाइव आज का ही मैं आपको एक डेटा प्रोवाइड कर रहा हूँ। तीन महीने में, पिछले तीन महीनों में लगभग 90 से 95 परसेंट की जो वॉल्यूम है, ट्रेडिंग वॉल्यूम है, वो ख़त्म हो गई है इंडियन एक्सचेंज के ऊपर। अब मैं आपको एक डेटा बता रहा हूँ, ये आपको यूट्यूब पे कोई भी नहीं बताएगा, कोई भी नहीं बताएगा, क्योंकि भाई ये बहुत ही मुश्किल में कैलकुलेट होके आया है। और अगर आपको उसको प्रमाण चाहिए इसका, तो एक काम करूँगा मैं, जो ट्विटर का लिंक है वो अपने कमेंट बॉक्स में डाल दूँगा, वहाँ पर जाके आप देख लेना। मेरी प्रोफाइल पे मैंने रिट्वीट कर दिया है। तो कॉइन डी सी एक्स, ठीक है, अब ट्रेडिंग फ़ी लगने लग गई है। ट्रेडिंग फ़ी के बाद एक एक्सचेंज कितना पैसा कमा रहा है, बेसिकली आपके मैंने पांच एक्सचेंज लिए हैं, एक कॉइन डी सी एक्स है, वजीरेक्स है, ज़ेबपे है, बिट बी एन एस है और कॉइन स्विच कुबेर है। तो इनका डेटा मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो टी डी एस कितना लगा हुआ है, zero point one percent T D S लग रहा है, ठीक है। देखो आज की डेट में अगर बात करें, आज के हिसाब से अगर बात करें वॉल्यूम के हिसाब से, तो कॉइन डी सी एक्स वाले जो हैं वो आपके अस्सी हज़ार रुपये कमा रहे हैं। एक इतना बड़ा फर्म ट्रेडिंग फीस से सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये कमा रहा है, यानी कि अपना एक्सचेंज चला भी रहा है, ऊपर से सिर्फ और सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये कमा रहा है एक दिन के। पहले ये एक्सचेंज आपका एक लाख पचपन हज़ार रुपये कमाता था एक दिन के, सिर्फ ट्रेडिंग फी से। उसके बाद वजीरेक्स की बात करते हैं, लगभग यहाँ पर अभी जो कमा रहा है ये दो लाख बारह हज़ार रुपये कमा रहा है दिन के। पहले ये एक्सचेंज आपका चार लाख बीस हज़ार रुपये कमाता था। ज़ेब पे आज की डेट में पचास हज़ार रुपये कमा रहा है दिन के, पहले ये एक लाख रुपये कमाता था। बिट बी एन एस जिसका डेटा फिर भी ठीक लग रहा है मुझे, आज के दिन में बारह लाख रुपए कमा रहा है, पहले ये पंद्रह लाख रुपए कमाता था। कॉइन डी सी एक्स की जो वॉल्यूम है वो 93 परसेंट गिर गई है, वजीरेक्स की 98 परसेंट गिर गई है, ज़ेब पे की 94 परसेंट गिर गई है, बिट बी एन एस की 17 परसेंट गिर गई है और कॉइन स्विच कुबेर की यहाँ पर 92 परसेंट गिर गई है। यानी कि जितना ये पहले कमाते थे इनकी इनकम भाई आपकी बिल्कुल हाफ हो गई। अब ये एक्सचेंज है, ये कोई इंडिविजुअल बंदा नहीं है, ठीक है, ये नहीं है कि मेरे घर से और आपके घर से चल रहा है ये, ये भाई पूरी टीम है, पूरी फर्म है ये बहुत बड़ी, ठीक है। अब इतने कम पैसों में, जो कि बहुत कम होते हैं यार, ठीक है, ये फीस जो आ रही है ये सिर्फ इस चीज़ का लॉस नहीं है, इसके अलावा बहुत सारे लॉस हैं अभी फर्म्स के पास। तो भाई किस चीज़ से ये पैसा निकालेंगे, किस चीज़ से एम्प्लॉयज़ को पेमेंट करेंगे और किस चीज़ से क्रिप्टो इंडिया में ज़िंदा रह पाएगा, क्रिप्टो एक्सचेंज इंडिया में रह पाएंगे अगर इसी हाल से चले। भाई बिजनेस ही यहाँ पर 93% गिर गया। ये सारी जो कंपनीज़ है बहुत फेमस कंपनीज़ है, काफ़ी बड़ी बड़ी फर्म्स हैं, हज़ारों एम्प्लॉयज़ काम करते हैं इनके अंडर, हज़ारों इनके टेक्नीशियंस हैं, हज़ारों इनके दुनिया भर की इनकी भीड़ है और इनकी जो बिजनेस है वो 93, 98, 94, 17% तक गिर गए हैं। तो अब आप ये बताइए क्या सर्वाइव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। जो एक्सचेंज पे पहले 1,55,000 रुपये कमाता था वो आज की डेट में 80,000 पर आ गया है, यानी कि पूरा हाफ। एक एक्सचेंज तो ऐसा है मेरे भाई जो कि यहाँ पर 1 लाख कमाता था, 48-50,000 पर आ गया है, बिल्कुल हाफ हो गई है, बिल्कुल हाफ आपकी इनकम हो गई है। अब एक ही मौका बचता है इस पर, तो या तो ये निकलेंगे इंडियन एक्सचेंजेस यहाँ से, शिफ्ट होंगे बाहर, या गवर्नमेंट से कुछ अपील करेंगे, या जो ले ऑफ है उनको कर देंगे, यानी कि जॉब फिर भी छोटी। तो गवर्नमेंट अच्छा करने के लिए गई थी, जिनको जॉब मिली थी उनकी भी जॉब छुटवा दी। अब आप ही बताइए क्या चल रहा है। ठीक है, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आ, बस इतनी न्यूज़ है आज की अभी की। आ, कुछ अपडेट होगी नेक्स्ट तो मैं आपके लिए वीडियो लेके आ जाऊँगा। बताइएगा मेरी रिसर्च कैसी लगी। और भाई आपका भाई यहाँ पर पसीनों में खड़ा हुआ है यार, स्वेटिंग हो रही है, आप बस लाइक कर दीजिए। Thank you so much, bye, take care, be safe.